स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel A2B2 study पे। दोस्तों आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं DGT की जारी एक नई नोटिस के बारे में। दोस्तों ये नोटिस जो है ये 3 मार्च को जारी किया गया है DGT के द्वारा। दोस्तों इस नोटिस के अकॉर्डिंग उन सभी छात्रों को जिनका कि 2019 से 21 का सीज़न रहने वाला है और इनके सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम लगभग सभी छात्रों का हो चुका था और इनका फाइनल रिजल्ट भी जारी कर दिया गया है। दोस्तों अब छात्रों को अपनी मार्कशीट भी डाउनलोड करने के लिए मार्कशीट भी जारी कर दी जा रही है धीरे धीरे। और जिन छात्रों का मार्कशीट नहीं आया है, मैंने अपनी पिछली वीडियो में बताया था कि उन सभी का मार्कशीट 15 मार्च से, दोस्तों 15 मार्च से आप सभी के जो सर्टिफिकेट है वो जनरेट होना स्टार्ट हो जाएंगे और आप उसे डाउनलोड कर पाएंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में हम आपको बात करने वाले हैं कि उन सभी छात्रों को जिनका कि सेकेंड ईयर का एग्ज़ाम में किसी न किसी सब्जेक्ट में बैक लगा हुआ है या फिर वो फेल कहें, तो उन सभी छात्रों को इस नोटिस के अकॉर्डिंग ग्रेस मार्क्स दे करके पास कर दिया जाएगा। पर दोस्तों सभी छात्रों के लिए नहीं है नोटिस, क्योंकि इस नोटिस में उन्हीं छात्रों को पास किया जाएगा जिन्हें कि ये निर्देश होने चाहिए। तो आइए हम इसके बारे में डिटेल में बात करते हैं। दोस्तों वीडियो पर लास्ट तक बने रहें और वीडियो को बिल्कुल भी स्किप न करें, अन्यथा आपको नोटिस में समस्याएं समझ में आ सकती हैं। सबसे पहले बात कर लेते हैं ये नोटिस किसके लिए है। तो दोस्तों ये जो नोटिस है ये one time relaxation to the regular batch of trainees participate in all India trade trade IIT exam under craftsman trainee यानी CTS। दोस्तों ये नोटिस जो है ये उन सभी छात्रों के लिए है जिनका कि AIIT में एग्ज़ाम हुआ है और ये जो 28 फरवरी के नोटिस के संदर्भ में ही ये नोटिस जारी हुई है। नीचे आप देखेंगे तो आपको देखने को मिलेगा कि उन सभी छात्रों को जिनका कि 2019 से 21 का सत्र रहने वाला है और सभी सेकेंड ईयर के छात्र, ध्यान दीजिएगा फर्स्ट ईयर के लिए बात नहीं की गई है, सभी सेकेंड ईयर के छात्र जिनका कि सेकेंड ईयर इन दो वर्ष का कोर्स हो, दो वर्ष का कोर्स हो और वे छात्र जिनका कि एक साल का यानी वन ईयर का भी कोर्स हो या फिर सिक्स मंथ का हो, उन सभी छात्रों के लिए नोटिस जारी की गई है। दोस्तों नोटिस के अकॉर्डिंग ध्यान से समझने का प्रयास करिएगा। इस नोटिस के अकॉर्डिंग यहाँ पे आप देखेंगे तो trainee who secured between 24 to 32 in trade theory shall be awarded 33 marks and declared pass. दोस्तों इसके अकॉर्डिंग उन सभी छात्रों को जिनका कि ट्रेड थ्योरी में, ध्यान दीजिएगा दोस्तों, 24 से बत्तीस के बीच में मार्क्स प्राप्त किया है, वे सभी छात्र जिनका कि ट्रेड थ्योरी में यानी इलेक्ट्रिशियन थ्योरी में जिनका 24 से लेकर के 32 मार्क्स के अंदर उन्होंने मार्क्स ऑब्टेन किया है, पाया है या फिर उन्हें मार्क्स दिया गया है, उन सभी छात्रों को एक मार्क यानी कि 33 मार्क्स दे करके उन्हें पास किया जाएगा। ट्रेड थ्योरी की बात की गई है। और इसके अलावा नीचे अगर आप देखेंगे दूसरे टॉपिक में तो ट्रेनी who secured between 12 to 16 in works of science and calculation and employability skill shall be awarded seventeen marks and declared pass. यानी कि उन सभी छात्रों को जिनका कि एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में यानी एम्प्लॉयबिलिटी स्किल में ईएस में या फिर works of calculation and science यानी डब्ल्यू सी एस में, इन दोनों में जिन छात्रों का 12 से 16 नंबर आया है, ध्यान से समझिएगा, जिनका कि 12 से 16 नंबर आया है, उन सभी छात्रों को 17 मार्क्स दे करके पास किया जाएगा। 17 ग्रेस मार्क्स दे करके उन सभी को पास किया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपका मार्क्स यानी अगर आप फेल हैं और आपका जो मार्क्स है ट्रेड थ्योरी में 24 से 32 के बीच में है और इलेक्ट्रिशियन थ्योरी के अलावा एम्प्लॉयबिलिटी स्किल और works of calculation and science में 12 से 16 के बीच में अगर आपने नंबर प्राप्त किया है तो आपको ग्रेस मार्क्स दे करके पास कर दिया जाएगा। इस नोटिस के अकॉर्डिंग आपको अब करना क्या है दोस्तों, आपको कुछ नहीं करना है, जो भी करेगा आपको कॉलेज को करना है और इसके अलावा जो कुछ भी होने वाला है वो आपकी एनसीवीटी करेगी। आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको ग्रेस मार्क्स दे करके पास कर दिया जाएगा। और बात करें अगर उन छात्रों का जिनका कि उनका 10 से 12 मार्क्स ही प्राप्त हुआ है, 10 से 11 मार्क्स, और इसके अलावा सिर्फ 10 मार्क्स के अंदर अगर उन सभी छात्रों को मार्क्स मिला है तो उनको बैक पेपर देना होगा या फिर उनके लिए DGT की नई नोटिस अगर जारी होती है तो इसके लिए हम आपके लिए वीडियो प्रोवाइड करा देंगे। तो दोस्तों आई थिंक आपके सारे डाउट्स क्लियर हो गए होंगे। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक अवश्य कर दें और अगर चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें, जिससे आपको हमारी आने वाली हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाया करेगा। दोस्तों अगर वीडियो से संबंधित कोई भी डाउट्स आपके अंदर रह गया हो तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट अवश्य कर दें, हम आपको उसका निश्चित रिप्लाई देंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।